हेलो गाइस तो मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ दम आलू की रेसिपी, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होती है और बनाने में बहुत ही ईजीली ये घर में बन जाती है। आइए बनाते हैं दम आलू की रेसिपी। तो इसके लिए मैंने लिया है पाँच छः आलू लिए हैं गाइस। आलू मैंने ना तो छोटा ना तो बड़ा, मैंने बीच वाला साइज़ आलू लिया है। मैंने बढ़िया से इनको छील कर पानी में डाल दिया था कि ये काले ना पड़े। ये बिल्कुल मीडियम साइज़ आलू हैं। अब हम एक, ये देखिए कांटे वाली चम्मच से इसमें पूरे आलू में बढ़िया से हमने इसको प्रेस कर देना है कि ये बढ़िया से हमारी आलू फ्राई हो जाए। एक एक करके हमने सभी आलूओं को ऐसे ही कांटे वाली चम्मच से प्रेस कर देना है। तो गाइस, ग्रेवी बनाने के लिए हमने दो टमाटर बड़े, दो बड़े प्याज, पाँच छः कलियाँ हमने लहसुन की ली है। ये अक्सर जो हरी मिर्च में हमारी लाल मिर्च निकल जाती हैं, वो ली है। इनका जो स्वाद है बहुत ही अच्छा इसमें आता है। एक टुकड़ा हमने अदरक का लिया है, पाँच छः पीस मैंने काजू लिए हैं। इधर हमारा तेल गरम हो गया है गाइस। अब हम इसमें एक एक करके आलू डाल देंगे। गैस की आंच को मैंने मीडियम ही रखा है। एक एक करके हमने इनको ऐसे पलटते रहना है कि ये जब तक ब्राउन ना हो जाए हमारे आलू। दम आलू की जो सब्ज़ी है गाइस, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है और बनाने में बहुत ही ईज़िली ये घर में बन जाती है। ये देखिए, आलू हमारे बढ़िया से फ्राई हो गए हैं। ये देखिए, ऐसे ही हमने इनको पलटते रहना है। ये देखिए, आलू बढ़िया से फ्राई हो गए हैं। अब हमने एक बर्तन में इनको निकाल लेना है।
आइए अब हम बनाते हैं ग्रेवी। मैंने कढ़ाई में से एक्स्ट्रा तेल निकाल दिया है गाइस। अब हम इसमें डालेंगे काजू। काजू को हमने ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है गाइस। अब हम इसमें डाल देंगे ये पाँच छः कलियाँ जो हमने लहसुन की ली थी, वो मैंने डाल दी हैं। ये अदरक के टुकड़े डाल दिए। ये प्याज कटा हुआ मैंने डाल दिया है। ये कटा हुआ टमाटर भी डाल दिया है। ये मिर्च भी मैंने इसी में डाल देना है। गैस की आंच हमने मीडियम ही रखा है। ऐसे चलाते हुए अब हम इसको दो तीन मिनट के लिए ढककर पकाएँगे। ये देखिए दो तीन मिनट के बाद ये ग्रेवी बनने के लिए तैयार है। ये बढ़िया से पक चुका है। अब हमने गैस को बंद कर देना है ग्रेवी बनाने के लिए। इसको थोड़ा ठंडा कर लेना है गाइस। आइए अब हम तड़का लगाते हैं। एक छोटी चम्मच मैंने जीरा डाल दिया है। ब्राउन होने तक हम इसको चलाते रहेंगे। ये देखिए, जीरा हमारा ब्राउन हो गया है गाइस। अब हम इसमें डाल देंगे दालचीनी का एक टुकड़ा। ये देखिए, मैंने दालचीनी का टुकड़ा इसमें डाल दिया है। अब हमने इसमें ये तेज पत्ते हमने दो डाल दिए हैं। इनका जो टेस्ट है गाइस बहुत ही अच्छा इसमें आता है। दो पीस मैंने लवांग डाल दिया है। एक मैंने बड़ी इलायची डाल दी है मसाले वाली। इनको हमने ज़्यादा ब्राउन नहीं करना। अब हम इसमें डाल देंगे ये ग्रेवी जो हमने ग्राइंड किया था। ये देखिए हमने डाल दिया है। इसको हमने ऐसे चलाते रहना है गाइस। गैस की आंच को हमने मीडियम ही रखना है। ग्रेवी को एक मिनट चलाने के बाद मैंने इसमें डाल दिया एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच मैंने घर का मसाला डाला है। इसमें मैंने जीरा, काली मिर्च, धनिया सूखे का पाउडर बना लिया था, एक चम्मच डाल दिया है। एक चम्मच मैंने ये लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है। स्वाद अनुसार मैंने नमक इसमें डाल दिया है। ये देखिए इसको हमने मिक्स कर देना है।
जिस जार में हमने गाइस ग्राइंड किया था, उसमें हमने पानी डाल दिया था। उसी पानी को हमने मसाले में डाल दिया है। ये देखिए, बढ़िया से हमारा ये मसाला पक जाएगा। अब हम इसको दो मिनट के लिए मीडियम आंच में ढक देंगे। दो मिनट के बाद ये देखिए हमारी ग्रेवी बनकर तैयार है गाइस। अब हम इसमें डाल देंगे फ्राई किए हुए आलू। इनको भी हमने मसाले में मिक्स कर देना है। ये देखिए बढ़िया से हम इसको मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें डाल देंगे, ये देखिए ग्राइंड में बचा हुआ ये ग्रेवी का जो पानी था वो हमने इसमें डाल देना है गाइस। ये देखिए इसमें हमने ये गाढ़ा है, थोड़ा सा ऊपर से हम और इसमें पानी डालेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक गिलास पानी कि ग्रेवी हमारी थोड़ी पतली रहे। अब इसको हमने पाँच मिनट के लिए ढककर पकाना है। ये देखिए गाइस, पाँच मिनट के बाद हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार है। ये देखिए बढ़िया से हमारी सब्ज़ी बन चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच गरम मसाला। ऊपर से इसमें हमने गरम मसाला डाल दिया है। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच देसी घी। देसी घी का जो स्वाद है गाइस, इसमें बहुत ही अच्छा आता है। अगर आप देसी घी नहीं पाना चाहते तो इसमें आप घर की फ्रेश मलाई भी डाल सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे हरी धनिया। ये ऊपर से हमने इसमें हरी धनिया डाल देना है गाइस। बढ़िया से इसको भी हमने मिक्स कर देना है। फिर से हम इसको ढक्कन लगा के एक मिनट के लिए रख देंगे। ये देखिए, एक मिनट के बाद हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। ये देखिए, दम आलू की सब्ज़ी बनकर तैयार है। अब हमने एक बर्तन में इनको निकाल लेना है। ये देखिए गाइस, हमारी दम आलू की सब्ज़ी बनकर तैयार है। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो घर में ज़रूर ट्राई कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक शेयर ज़रूर करें। हम फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ।